नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आज है 11 फ़रवरी 2023 और 11 फ़रवरी के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को देखेंगे विथ एक्स्ट्रा फैक्ट्स। साथियों, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं वो सारे ही सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट है, आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए। तो साथियों, वीडियो को अपना एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, नए लोग जितने भी हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको बता दें कि ये डेली के करंट अफेयर्स का जो वीडियो है ये सवेरे छः बजे आपका चैनल पे अपलोड हो जाता है, तो नींद से जाग के ही सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को देख लेना, पूरे दिन का टेंशन आपका खत्म हो जाएगा। और बिल्कुल शॉर्ट वीडियो होती है, बहुत ही कम समय में आपको पूरे दिन का करंट अफेयर्स पढ़ा देते हैं। जैसे कि आज का पहला क्वेश्चन है, किस भारतीय गोल्फर ने केनिया लेडीज़ ओपन का खिताब जीत लिया है 2023 का? तो देखिएगा, किस भारतीय गोल्फर ने केनिया लेडीज़ ओपन 2023 का खिताब जीता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि साथियों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Teligram चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लेना, आपको सारे पीडीएफ वहीं से मिलेंगे। तो देखिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा अदिति अशोक। जैसे कि साइड में आप इनका फोटो देख सकते हैं, ठीक है, इन्होंने ही अभी हाल ही में केनिया लेडीज़ ओपन 2023 का खिताब जीत लिया है। आइए और कुछ बातें जान लेते हैं। तो साथियों, भारतीय गोल्फ खिलाड़ी अदिति अशोक ने देखिएगा मैजिकल केनिया लेडीज़ ओपन का खिताब अपने नाम कर लिया है। देखिए, अदिति ने ladies ladies European tour golf में शानदार प्रदर्शन दिखाते हुए नौ सट नौ सट की बढ़त के साथ यह खिताब जो है हासिल किया। देखिए, खास बात यह है कि अदिति का ये चौथा जो है एलईटी खिताब है, ये आपको याद रखना है। यानी देखिए, लेडीज़ यूरोपियन टूर का जो है ये इनका चौथा खिताब है, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर दो है, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का उद्घाटन किसने किया? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको जरूर नोट कर लेना है साथियों ये क्वेश्चन। देखिएगा, इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो याद रखना नरेंद्र मोदी जी ने। Option number B right answer है, याद रखना। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का उद्घाटन किसने किया? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। यहाँ पर आपको एक चीज़ और याद रखना है कि इस उद्घाटन समारोह में कौन-कौन शामिल थे। तो अभी जो हमारे देश के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी और उत्तर प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल जी, ये तीनों ही जो है इनके साथ उपस्थित थी। इसके अलावा आप ये भी याद रखना कि रिलायंस ग्रुप के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर जो है मुकेश अंबानी, ये भी Uttar Pradesh global investor summit 2023 में शामिल हुए थे। ठीक है, चलिए आज का अगला क्वेश्चन देखते हैं। भीषण बिजली संकट या ऊर्जा संकट के बीच जो है किस देश में राष्ट्रीय आपदा घोषित किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और साथियों आपको याद रखना है दक्षिण अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। यहाँ पर आप दक्षिण अफ्रीका के जो प्रेसिडेंट है अभी वर्तमान में उनका फोटो साइड में देख सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आपको बता देते हैं कि दक्षिण अफ्रीका के जो राष्ट्रपति हैं साथियों अभी वर्तमान में सिरिल रामाफोसा, इन्होंने केप टाउन में अपने सालाना स्टेट ऑफ द नेशन संबोधन के दौरान देश में बिजली संकट के कारण आपदा की स्थिति का ऐलान कर दिया। तो याद रखना दक्षिण अफ्रीका के अभी जो है राष्ट्रपति कौन है, तो सिरिल रामाफोसा जी, और इनका फोटो मैंने आपको दिखाया, यहाँ पर आप साइड में इनको देख सकते हैं। आज का अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इसरो का सबसे छोटा रॉकेट लॉन्च हुआ, उसका नाम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, नोट जरूर कर लीजिएगा। तो देखिएगा हाल ही में इसरो का सबसे छोटा रॉकेट जो है वो लॉन्च हुआ, उसका नाम क्या है? तो S S L V D two. Option number A आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। याद रखना उस रॉकेट का नाम है ये S S L V D two, ठीक है। और ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो श्री हरिकोटा में स्थित है वहीं से जो है ये लॉन्च हुआ है। आप लोग ये फोटो देख सकते हैं, ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र का का जो है लोगो है और यहीं से जो है ये रॉकेट लॉन्च हुआ है। आइए कुछ जानकारी आपको और बता देते हैं। तो देखिएगा इसरो ने श्री हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से 10 फरवरी 2023 को सुबह तीन उपग्रह, एक तो ई ओ एस जीरो सेवन, ठीक है, जानुश वन और आज़ादी सेट टू उपग्रहों को 450 किलोमीटर की गोलाकार कक्षा में स्थापित करने के लिए small satellite launch vehicle S S L V D two से लॉन्च किया है। याद रखना है आपको ये साथियों, स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, इसी से जो है इन तीनों सैटेलाइटों को लॉन्च किया गया है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में पहली बार किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में लिथियम के भंडार मिले हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और साथियों आपको याद रखना है जम्मू कश्मीर में। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। याद आप सभी साथियों को रखना है कि पहली बार जो है जम्मू कश्मीर में क्या मिला है साथियों, तो लिथियम के भंडार। चलिए आज का अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। फाइजर इंडिया ने किसे हाल ही में अपना नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? यानी फाइजर इंडिया ने किसे हाल ही में अपना मैनेजिंग डायरेक्टर और मुख्य कार्यकारी अधिकारी जो है वो नियुक्त किया है? तो याद रखिएगा मीनाक्षी नेवतिया को। तो मीनाक्षी नेवतिया आपका राइट आंसर आएगा। इनका फोटो आप यहाँ साइड में देख सकते हैं। देखिएगा उनकी नियुक्ति जो है 3 अप्रैल 2023 से प्रभावी होंगी, यानी 3 अप्रैल 2023 को ये पद ग्रहण करेगी नेवतिया जी, ठीक है। इसके अलावा नेवतिया अगले 5 वर्षों तक इस भूमिका में काम करेंगे, ठीक है। याद रखना वह इससे पहले स्ट्राइकर इंडिया के उपाध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के रूप में कार्य कर रही थी। कौन साथियों? तो याद रखना मीनाक्षी नेवतिया। इनको अभी फाइजर इंडिया ने अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं साथियों। देखिएगा मलयालम सिनेमा की किस एक्ट्रेस की 120वीं जयंती पर गूगल ने डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी। तो साथियों, अगर आप लोगों ने गूगल खोला होगा कल तो ये डूडल आपको जरूर दिखा होगा गूगल के होम पेज में इस तरह से, ठीक है। तो देखिएगा, यही है साथियों मलयालम सिनेमा की मशहूर एक्टर जिनका नाम है पी के रोजी, और इन्हीं को इन्हीं के 120वीं जयंती पर गूगल ने जो है डूडल डूडल बनाकर इस प्रकार का जो गूगल का थीम होता है, होम पेज पर जो गूगल लिखा हुआ दिखता है आपको, वहाँ पर जब भी गूगल किसी का डूडल या किसी को जो है किसी सेलिब्रिटी या किसी भी प्रतिष्ठित कलाकार को चिन्हित करने के लिए या उनकी पुण्यतिथि या जयंती पर जो है उनको सम्मानित करने के लिए डूडल बनाता है। और इस बार जो है अभी हाल ही में ये मलयालम सिनेमा की एक्ट्रेस रही पी के रोजी जी को सम्मानित किया गया, याद रखना है, ठीक है। इस प्रकार का होता है डूडल गूगल का। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो देखिएगा, ये 2021 का रैंक है जो अभी हाल ही में जारी हुआ है 2023 में। हाल ही में जारी ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? तो आपको याद रखना है, option number C right answer है 10वीं, ठीक है। आइए जान लेते हैं। तो साथियों, हाल ही में जारी ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की समग्र क्यू आई प्रणाली रैंकिंग टॉप 10 में 10वें स्थान पर बनी हुई है। याद रखना है, टॉप 10 में 10वें स्थान पर बनी हुई है। आपको याद रखना है कि भारतीय गुणवत्ता परिषद के तहत आने वाली भारत की राष्ट्रीय प्रत्यायन, प्रत्यायन प्रणाली को जी क्यू आई आई 2021 में 5वां स्थान मिला है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। खेलो इंडिया विंटर गेम्स का तीसरा संस्करण किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में शुरू होगा? तो साथियों, ये इसका शुभारंभ जो है आपका याद आपको रखना है 10 फरवरी से ही शुरू है और 10 से 14 फरवरी तक मैं अभी आगे बताऊंगा। सबसे पहले आपको बता दें कि ये जो है किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में शुरू हुआ, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा साथियों जम्मू कश्मीर में। तो option number B right answer है जम्मू कश्मीर। और ये अभी वर्तमान में जो भारत के खेल मंत्री हैं अनुराग ठाकुर जी, उन्हीं का फोटो है। आइए पूरा सब कुछ बताते हैं। तो देखिएगा, केंद्रीय युवा कार्य और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले के जो गुलमर्ग है, गुलमर्ग में खेलो इंडिया विंटर गेम्स का उद्घाटन किया है। और साथियों 2023 में जो खेले खेलो इंडिया विंटर गेम्स खेला जा रहा है वो तीसरा संस्करण है, आपको याद रखना है। और देखिए, प्रतियोगिता का जो आयोजन है वो 10 से 14 फरवरी 2023 तक किया जाएगा। कहाँ पर? तो जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में जो गुलमर्ग जगह है यहाँ पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप का आयोजन किस देश में शुरू हुआ?
तो साथियों आपको याद रखना है ये आईसीसी टी ट्वेंटी महिला विश्व कप का जो आयोजन है वो दक्षिण अफ्रीका में शुरू हुआ है। तो South Africa option number D आपका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। और साथियों आज के लिए आपका ये क्वेश्चन है कि टुडे क्वेश्चन फॉर यू, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि हाल ही में कहाँ मूर्तिकला पार्क का उद्घाटन किया गया है। चलिए सभी लोग कमेंट कर दीजिए कि हाल ही में कहाँ मूर्तिकला पार्क का उद्घाटन किया गया। इस क्वेश्चन का आंसर कल मैं आपको बताऊंगा, कल वाले करंट अफेयर्स के वीडियो में। तो आप लोग सभी साथी कमेंट कर दीजिए। और साथियों इस क्लास का पीडीएफ आपको दस बजे के बाद ही मिलेगा हमारे Teligram चैनल पर। अगर आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और साथियों आपको बता दें डेली सवेरे छः बजे ये करंट अफेयर्स का वीडियो चैनल पर अपलोड होता है, तो आप लोग नींद से जाग के ही सबसे पहले इस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि पूरे दिन का टेंशन आपका खत्म हो जाता है। और वीडियो अगर पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, आप लोग लाइक भी जरूर कर दीजिए। और साथियों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।